तो नमस्कार आप देखने हैं सरूप साकर का गेट जहां से आज पानी खोल दिया गया देर रात को क्योंकि लगातार जो है नदी का जलिस्तर सिसार्मा का साड़े पांच फिट नदी अभी भी आ रही है और आप देखें कि यहां पर नगरवाशों का जो देखने के लिए ता रही हो और इतना ट्राफिक जबरदस्त है देखने के लिए कि हरकोई इसको देखना चाहता है और देखें कि नदी में पानी जाता हुआ पानी जहें वह देखेंगे इतना बड़ा ताता है कि जब भी सरुप सागर लेक पिछोला फुल होते आए तो उसको देखने के लिए नगरवाशों का जबस्तत ताता लग जाता है पानी देख सकते हैं कि आप करीब एक बार दिधार करना चातें है जिल का कि एक बार जाते-जाते देखला अश्याव है कि यहाफ नगरए तो चादर देखें लगरी परी तीन इंची की चादर भी चल रही जबकि गेट भी खुले हुए इस तरश्य को देखने के लिए इस तरश्य को केमरे में केट करने के लिए हर कोई या कुल है कि सरुप सागर से बैता हुआ पानी कैसा लग रहा है आप रोख नहीं पाए अपना आपको कि आपके पानी में वह ताकत है खीज के लेकर आगई तो आप देखे कि आपने देखा होगा कि रेगिस्तान में जब प्यासा पानी की तरफ बागता है उसी प्रकार से यहां जब जीले बर जाती है तो यहां के नगरवासी जो दोड़कर एक काम है सबसे पहले देखना एक प हम आता है हो सभी जो है कि हर द्रश्य को अपने केमरे में जो है वोग करते रिखा ही दे रहे हैं और द्रश्य अभी बड़ा ही बार्म की देखे कि नगरवासी आ गए है यसा लग रहा है क्या लग रहा है जीले परने की उमीद हो गई बर गई तो देखें आप चलती हुई करीब 3 इंची की तो चादर चल रही है और गेट ज्यों है वह भी खोले गए क्याने का मतलब है कि जितना पानी पेचे से आरा नदी से आ रहा है उसका आदा पानी जे है वो खोला गया है और लगातार ये उदे साकर की दिल की तरफ ये पानी जा रहा है तो ये बहुत ही कुछ रच्छे अभी-भी का ताजय द्रश्य है देखें नगरवासी किस प्रकार से देखिये फोटो लेते हैं बाई साथ क्या कर देखिये आप उसक्रार से पता लगा सकते हैं बस एक फोटो लेकर दिखाना है किसी को दो देखें आप यहां लोगों का ताता देखें जबरदस जाम लगा हुआ है बहुत खुशकमरी है उदयपुर के लिए एक आखिर लेक सिटी की सबसे बड़ी पांच किलो मीटर देखिये आप पूरी की पूरी नदीज है अब आगई और उसके बाद में यह अगरी जाम लगिया गड़ी का अब आधा नदीज चल रही है जाम लगिया जबरदस तो देखते रही है अगली वीडियो में और भी संदर द्रश्य बने रहे चैनल के साथ लाइक करें शेयर करें ज्यादा ज्यादा दोस्तों